दोस्तों, अगर आपने सहारा इंडिया में आवेदन कर दिया है और आवेदन करने के 45 दिन के बाद भी आपके पैसे नहीं मिल रहे हैं तो आप कैसे चेक कर सकते हैं, कैसे आपको क्या करने होंगे, वो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो देखिए, ये आपका सहारा इंडिया का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो आपकी स्क्रीन पर देखने को मिल रहा है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। अब यहाँ पर देखिए, आपके पास बहुत ऑप्शन होते हैं। यहाँ पर जमाकर्ता का लॉगिन हो जाता है, यहाँ पर जमाकर्ता पंजीकरण के द्वारा आप यहाँ पर देख सकते हैं। साथ में अब यहाँ पर बात ये आती है कि आपने जैसे आवेदन तो करवा दिया, सबसे पहले आपको बता दें, अगर अभी तक आपने आवेदन नहीं किया तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। आवेदन आप कर लीजिएगा। जिन लोगों का आवेदन हो चुका है उनको देता है कि 45 दिन में आपके पास मैसेज किया जाएगा या फिर इन्फॉर्मेशन भेजा जाएगा, जिसके माध्यम से आप ये आपको सूचित किया जाएगा कि आपका पैसा कब मिलेगा, कैसे मिलेगा। अब यहाँ पर सबसे बड़ी मुद्दा ये है कि कुछ लोगों का फॉर्म रिजेक्ट हो रहा है, तो रिजेक्ट क्यों हो रहा है और कैसे चेक होगा। तो देखिए, यहाँ पर आपके सामने जो आपका आधार कार्ड का नंबर होता है बारह अंक का, उसका आपका लास्ट का चार डिजिट यहाँ पर लिखना होगा और आधार से जुड़ी मोबाइल नंबर, यानी कि जो आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर ऐड होगी उसको यहाँ पर लिखनी होगी। लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए ओटीपी प्राप्त करें, आपके मोबाइल पर एक ओटीपी जाएगा। मैं भी सब कुछ करके क्लियर दिखा रहा हूँ आपको। देखिए, बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है और ना ही डरने की बात है। जो आपका यहाँ पर कैंसिल और रिजेक्शन दिखा रहा भी हो ये रहा है कि लोगों का जो है आवेदन ही चल रहा है, वेरिफिकेशन की प्रक्रिया में थोड़ा सा लेट हो रहा है। आप जो है इस सहारा इंडिया के रिफंड पोर्टल पर आवेदन कर रहे हैं, इसका वेरिफिकेशन हो रहा है, चेक किया जा रहा है, उसके बाद सरकार के पास भेजा जा रहा है, क्योंकि जो पैसे है वो सरकार ही आपके खाते में आधार कार्ड के माध्यम से विड्रॉल करेगी या भेजेगी। तो यहाँ पर सहारा के पोर्टल से आपका मैच किया जा रहा है, जो आपका बॉन्ड है ओरिजिनल जिसके माध्यम से आपने आवेदन किया है उसका वेरिफिकेशन किया जा रहा है। तो उसको वेरिफिकेशन करने में दोस्तों करीब 40 से 50 दिन लग जा रहे हैं, लेकिन कुछ कुछ लोगों के पास मैसेज नहीं आ रहे हैं। जिन लोगों के पास मैसेज आ रहे हैं वो लोग कमेंट करके बता सकते हैं और जिन लोगों के पास नहीं आ रहे हैं वो भी कमेंट करके बताएंगे। ठीक है, प्रॉब्लम यहाँ पर कहाँ से शुरू हो रही है? प्रॉब्लम ये हो रही है कि, कि, कि जो ज़्यादा से ज़्यादा लोग हैं उनके 40 से 50 दिन हो चुके हैं, फिर भी उनके पास इन्फॉर्मेशन नहीं आ रही है, वो लोग ज़्यादा परेशान हैं। तो देखिए, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आपको अपना स्टेटस चेक कर लेना है। कैसे चेक होगा, आइए हम आपको लाइव करके दिखाते हैं। तो वीडियो में आप सभी बने रहें ताकि आप पूरी अच्छी तरह से इस बात को समझ सकें। ठीक है, जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे वैसे आपको करना है। और आपको बता दूं कि आप फेसबुक पर चालीस पचास हज़ार लोग वीडियो को देख लेते हैं, फॉलो दो चार हज़ार नहीं करते हैं, काफ़ी वीडियो देखते हैं। मेरे अभी फॉलोअर जो हैं, आप जितने लोग फॉलो किए हैं मात्र साढ़े तीन हज़ार, तो कम से कम दस बारह हज़ार कर दीजिए भाई, ताकि आपके पास जो सूचनाएं जाएँ वो अच्छे से पहुंच पाएँ, ताकि लगे कि इन्फॉर्मेशन सही दिया जा रहा है। और आप फेसबुक पर तो बहुत कम लोग फॉलो किए, यूट्यूब पर तो फ़िलहाल बीस हज़ार लोग हो चुके हैं। तो भाई फेसबुक की संख्या भी बढ़ाइए और आप लोगों का सपोर्ट ही है और आप लोगों के लिए ही इन्फॉर्मेशन बनाई जाती है। और हाँ, आप लोग कमेंट दबा के किया करिए ताकि आपकी जो बातें हैं वो हमारे तक पहुंच पाएँ और उसके थ्रू हम आपको वीडियो प्रोवाइड कर पाएँ। अब चलिए आपको हम लाइव करके दिखाते हैं दोस्तों आपको करना क्या है।
तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, आधार नंबर का आखिरी चार डिजिट आपको फिल करना है, तो आप यहाँ पर फिल कर लीजिए। इसके बाद क्या करना है दोस्तों, आपको यहाँ पर आधार से जुड़ा एक मोबाइल नंबर फिल करना है। इसको फिल करके यहाँ पर नीचे आपको जो देखने को मिल रहा है गेट ओटीपी या फिर ओटीपी प्राप्त करें, इस पर आपको फिल करना होगा, ठीक है। तो इसको फिल करके जैसे ही आगे बढ़ेंगे आपका जो आवेदन की स्थिति है वो आवेदन की स्थिति आपको दिखने लगेगी कि उसमें क्या है मैटर। थोड़ा सा सिक्योरिटी पर्पज़ की वजह से मैंने ब्लर किया है, देखिए जैसे मैं आ, सब कुछ भर के डिटेल आगे फिल किया तो यहाँ पर अंडर प्रोसेसिंग आपको देखने को मिल रहा है और जमा राशि बारह हज़ार। तो आप जितने बॉन्ड के एक ही में अपडेट किए होंगे, जितनी भी बॉन्ड आपने जमा की हुई एक ही साथ दस बारह पाँच जिसका था एक ही था दो था, तो एक ही साथ हो जा रहा था, तो ये आपने किया होगा। और ऐसे आपको अगर दिख रहा है तो आपका सही है, वो वेरिफिकेशन होके आपको पैसे मिलेंगे। अगर अंडर प्रोसेसिंग नहीं दिखा रहा है, आपका रिजेक्ट दिखा रहा है या फिर इनकरेक्ट दिखा रहा है तो मामला गड़बड़ है। तो फिलहाल ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं दोस्तों।